दोस्तों, पृथ्वी पर कभी भी पानी की कमी नहीं हो सकती, ऐसा कुछ लोग सोचते हैं। अगर आप भी ऐसा सोचते हो तो गलत सोचते हो। पृथ्वी पर जितना भी पानी मौजूद है उसमें से सिर्फ तीन प्रतिशत पानी ही पीने के लायक है, बाकी सत्तानवे प्रतिशत पानी पीने के लायक नहीं है। लेकिन वैज्ञानिकों का कहना है कि पानी पृथ्वी पर तीसरे विश्वयुद्ध होने की जड़ भी बन सकता है। रसिया, अंटार्कटिका, कनाडा, चीन, यूनाइटेड स्टेट्स, ब्राजील और ऑस्ट्रेलिया ये वो पृथ्वी के सात देश हैं जिनके क्षेत्रफल ने 40 प्रतिशत से ज्यादा पृथ्वी को घेर रखा है, मतलब आधी से थोड़ी कम पृथ्वी इन सात देशों ने घेर रखी है। दोस्तों, पृथ्वी पर एक दिन में 80 लाख से ज्यादा बार बिजली गिरती है और बात करें एक सेकंड की तो 100 बार बिजली गिरती है। पृथ्वी पर भले ही एक दिन में 24 घंटे होते हो, लेकिन आज से 450 साल पहले पृथ्वी पर एक दिन में 26 घंटे हुआ करते थे। उस समय टाइम का मैनेजमेंट कुछ अलग हुआ करता था, जिस वजह से उस समय एक दिन में 24 नहीं 26 घंटे हुआ करते थे। जैसा कि आप सभी जानते हैं, पृथ्वी का बहत्तर प्रतिशत हिस्से में पानी है, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि पृथ्वी के केवल 11 प्रतिशत हिस्से में कृषि होती है, जिसमें सब्जी, फल और अनाज उगाया जाता है और इन्हीं चीजों से आम आदमी अपना जीवन व्यापन करता है। जब हम पृथ्वी से सूरज की ओर देखते हैं तो हमें बिल्कुल भी अंदाजा नहीं होता कि सूरज कितना बड़ा है। हमें लगता है कि दोनों का आकार एक समान ही है, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। सूरज पृथ्वी से तेरह लाख गुना बड़ा है, यानी कि तेरह लाख पृथ्वी जैसी गोल आकार चीजें मिलकर सिर्फ सूरज के आकार की बराबरी कर सकती है। दोस्तों, भले ही सोना इस समय बहुत महंगा हो कि हर कोई इंसान सोने को ना पहन सके, लेकिन पृथ्वी पर इतना सोना मौजूद है कि जिससे पूरी पृथ्वी पर डेढ़ फीट गहरी एक परत बिछाई जा सकती है। लगभग तीस हजार से भी ज्यादा छोटे बड़े एस्ट्रॉइड पृथ्वी के वायुमंडल में दाखिल होते हैं, पर इनमें से ज्यादातर धरती के वायुमंडल के अंदर पहुंचने से पहले घर्षण के कारण जल जाते हैं, जिन्हें हम अक्सर टूटा हुआ तारा कहते हैं।